हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है नए वीडियो में। आज बात करेंगे how to choose strike price. Strike price selection कैसे करें, ये वीडियो उनके लिए है जिनके पास कम कैपिटल है, जैसे कि पाँच हज़ार, दस हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, इस तरह का कैपिटल लेके वो ऑप्शन ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं या फिर ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हैं, तो उनके लिए बेस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वो कौन सा दिन में कौन सा Strike Price को चूज़ करे। साथ ही साथ मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको इसी दिन ये वाला Strike Price आप कैसे चूज़ कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या होने वाला है। मेरे कहने से या फिर आपके कहने से वो चीज़ें नहीं होने वाला है, उसके पीछे जो लॉजिक है, वो ट्रूथ है, वो वही काम करने वाला है। ठीक है, तो आइए समझते हैं कि कौन से दिन हमें कौन सा Strike Price को सेलेक्ट करना चाहिए। तो सपोज that मान लीजिए फ्राइडे को हमारा क्या होता है, थर्सडे को एक्सपायरी होता है, फ्राइडे को हमारा नया कॉन्ट्रैक्ट चालू हो जाता है। हमारा ट्रेडिंग डेज वन वीक में कितना होता है, एक सप्ताह में पाँच दिन हम ट्रेडिंग कर सकते हैं, इसमें फ्राइडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे। तो फ्राइडे को क्या होता है, सारे कॉन्ट्रैक्ट नए नए बनते हैं। जो स्विंग ट्रेड वाले भी यहाँ पे फ्राइडे को पोजीशन बनाते हैं, जो मंथली बेसिस पे ट्रेड करते हैं वो भी फ्राइडे को पोजीशन बनाते हैं, और जो वीकली बेसिस पे ट्रेड करते हैं, जो वन वीक तक ट्रेड को होल्ड करते हैं, वो भी अपना पोजीशंस फ्राइडे को ही बनाते हैं। और फ्राइडे को एक सारे यहाँ पे फ्रेश कॉन्ट्रैक्ट ओपन होते हैं, तो उस दिन प्रीमियम डिके उतना ज़्यादा नहीं होता है, या फिर यूँ कहें कि प्रीमियम डिके नहीं होता है। जैसे कि सपोज that कि फ्राइडे के दिन अगर आपने यहाँ पे मान लीजिए कोई भी एक फल ले लेते हैं, जैसे कि सपोज that ये हमारा मैंगो है, ठीक है, ये मैंगो है, ड्राइंग पे मत जाइएगा, तो ये मैंगो है, इसी दिन को इस मैंगो को तोड़ा गया है, फ्राइडे के दिन इस मैंगो को तोड़ा गया है, इस आम को तोड़ा गया है। तो क्या फ्राइडे के दिन अगर आप खरीदेंगे तो क्या उस मैंगो में आपको कोई प्रॉब्लम दिखेगा? क्या मैंगो सड़ा हुआ मिलेगा आपको? क्या मैंगो में कोई आपको दाग मिलेगा या फिर कुछ इस तरह का आपको कुछ दिखेगा? क्या नहीं दिखेगा। फ्राइडे को आप बिल्कुल फ्रेश मैंगो को बाय कर सकते हैं। उसी तरह से क्या होता है कि फ्राइडे के दिन अगर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट, नए नए कॉन्ट्रैक्ट बनते हैं तो उस दिन डिके नहीं होता है प्रीमियम में, तो इसमें आप ओटीएम को बाय कर सकते हैं। अब ओटीएम बोलने का क्या मतलब है? ओटीएम बोलने का मतलब ये है कि आप मैक्सिमम टू लेवल ओटीएम जा सकते हैं। कैसे जा सकते हैं? सपोज that मान लीजिए कि अभी जो मार्केट चल रहा है उन्नीस हज़ार छः सौ के ऊपर चला रहा, चल, चल रहा है यहाँ पे करंटली, ठीक है, और मुझे बाय करना है कॉल साइड, तो यहाँ पे मैं कौन-कौन ऑप्शन बाय कर सकता हूँ? यहाँ पे उन्नीस हज़ार छः सौ पचास और उन्नीस हज़ार सात सौ, ये दो लेवल हमारे पास ओटीएम है, जिसको मैं फ्राइडे के दिन option buyer as a buy करके रख सकता हूँ, जिसमें मुझे ज़्यादा प्रीमियम दिखे देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि इसके पीछे का मैंने लॉजिक आपको बता दिया कि फ्राइडे के दिन सारे लोग पोजीशंस बनाते हैं, स्विंग वाले भी, मंथली वाले भी, कुछ मंथली वाले भी, वीकली वाले भी, इंट्राडे वाले भी। तो इस दिन आप बेझिझक ओटीएम लेवल को, ओटीएम को कंसिडर कर सकते हैं, वो भी टू लेवल तक जा सकते हैं अपने कैपिटल के अकॉर्डिंग।
अब बात करते हैं मंडे। अब मंडे जो कि फ्राइडे को एक मैंगो तोड़ा गया था, आम तोड़ा गया था, उसका ऑलरेडी एक दिन हो चुका है। अब वो क्या करेगा, धीरे धीरे गलना स्टार्ट करेगा। अब वो मैंगो मंडे को क्या होगा, मंडे को धीरे धीरे गलना या फिर सड़ना शुरू होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मंडे को क्या हमें ओटीएम कंसिडर करना चाहिए? बिल्कुल आप चाहें तो ओटीएम कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन आपको एक लेवल ही ओटीएम जाना है। जैसे कि 19,600 का स्ट्राइक प्राइस पे मार्केट इस तरह का यहाँ पे चल रहा है, और अगर आपको यहाँ से कॉल बाय करना है तो आपको 19,650 का ही कॉल ऑप्शन आपको बाय करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा दूर ओटीएम आपको नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मंडे का ऑलरेडी प्रीमियम डीके स्टार्ट होना शुरू हो चुका होगा। तो मंडे को भी आप ओटीएम कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन एक लेवल ही आप ओटीएम को कंसिडर करें। उसके बाद बात करें ट्यूसडे। अब हमारा मैंगो का तीसरा दिन हो गया, अब जो है धीरे धीरे उसमें सड़न गलन शुरू हो जाएगा। तो इसमें आपको क्या करना होता है, इसमें आपको आईटीएम बाय करना है। आईटीएम मतलब इन द मनी. जैसे सपोज that कि 19,600 का लेवल चल रहा है, तो मुझे अगर बाय करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, उन्नीस हज़ार, उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास का कॉल ऑप्शन बाय कर सकता हूँ कॉल के लिए। तो ट्यूसडे यानी कि मंगलवार को आपको आईटीएम इन द मनी में बाय करना चाहिए, क्योंकि धीरे धीरे जो है टाइम डीके लगना शुरू हो जाता है, तो इसीलिए आप आईटीएम में बाय करना चाहिए, उसका डेल्टा काफ़ी अच्छा मिल जाता है। उसके बाद बात करें वेंसडे यानी कि हमारा बुधवार। बुधवार में आपको टू लेवल आईटीएम बाय करना चाहिए। टू लेवल आईटीएम क्यों बाय करना है टू लेवल आईटीएम, इसके पीछे का लॉजिक भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि ऑलरेडी हमारा कितने दिन हो चुके हैं, चौथा दिन हमारा आ चुका है। ठीक है, अब चौथे दिन में कुछ तो सड़ा होगा, गला होगा, इस तरह का कुछ चीज़ें देखने को मिलेगा मैंगो में। उसी तरह से ओटीएम का ही बिहे, उसी तरह से स्ट्राइक प्राइस में भी बिहेवियर आता है, उसी तरह से टाइम डिके यहाँ पे लगता है। तो इसीलिए आपको जो है टू लेवल आईटीएम में बाय करना चाहिए। अगर आप ओटीएम बाय करेंगे तो इसमें कोई भी आपको ज़्यादा प्रॉफिट देखने को नहीं मिलेगा। मार्केट आपके साइड जाएगा लेकिन आपको प्रॉफिट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा ओटीएम बाय कर लिया है और मार्केट अगर इस तरह से गया तो आपका ज़्यादा प्रीमियम में इंक्रीजमेंट देखने को नहीं मिलेगा। और सपोज that अगर आपके पास कम कैपिटल है तो वेडनेसडे को आप इन द मनी भी कंसिडर कर सकते हैं, डिपेंड ऑन योर रिस्क, लेकिन इन द मनी में भी थोड़ा सा यहाँ पे डिके होना शुरू हो जाता है। और थर्सडे की बात करें तो थर्सडे में आपको या तो नेक्स्ट एक्सपायरी बाय करना चाहिए। अगर आपको नेक्स्ट एक्सपायरी पसंद नहीं है, सेम सेम एक्सपायरी में ट्रेड करते हैं, जैसे कि मैं नेक्स्ट एक्सपायरी बाय करना पसंद नहीं करता हूँ, तो यहाँ पे सेम एक्सपायरी में आप टू लेवल आईटीएम या फिर थ्री लेवल आईटीएम, उसके ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। टू लेवल या फिर थ्री लेवल आईटीएम आपको बाय करना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी डीके फास्ट हो चुका है। आज का दिन सारे कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होंगे, जो भी इंट्राडे ट्रेडर होंगे वो अपना पोजीशन स्क्वायर अप करेंगे, वीकली वाले होंगे वो अपना पोजीशन स्क्वायर अप करेंगे। तो जितना फास्ट से मार्केट ऊपर जाएगा उतनी तेज़ी से मार्केट नीचे भी आएगा। आप ओटीएम का एक बार प्राइस देखिएगा थर्सडे के दिन में किस तरह से परसेंटेज में जो है यहाँ पर डीके होता है। तो मैंने आपको एक बार मैं समरी फिर से दे देता हूँ कि किस दिन आपको क्या-क्या बाय करना चाहिए, कि I hope कि इस वीडियो के बाद आपको कोई और दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो फ्राइडे को आप ओटीएम कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है, टू लेवल ओटीएम भी कंसीडर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मंडे को आप ओटीएम कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ओटीएम नहीं जाना है, एक लेवल ओटीएम आप बाय कर सकते हैं। ये उनके लिए जिनके पास कम कैपिटल है, जिनके पास ज़्यादा कैपिटल है वो डीप इन द मनी या फिर इन द मनी भी बाय कर सकते हैं, उनके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि कम कैपिटल वालों के लिए इशू होता है, क्योंकि कैपिटल भी हमें मेंटेन करना होता है, रिस्क रिवॉर्ड भी मेंटेन करना होता है। अगर डीप इन द मनी आप बाय कर लेंगे और गलती से अगर आपका पोजीशन लॉस में जाएगा तो काफ़ी तेज़ी से लॉस भी होता है, तो इन चीज़ों को समझना भी ज़रूरी है। तो ट्यूसडे को आप क्या करेंगे, बुधवार को आप इन द मनी बाय करेंगे, सिंपल सा इन द मनी पे रहिए। वेंसडे को आप two level in the money यहाँ पे बाय करिए, यानी कि टू लेवल आईटीएम को बाय करिए। जैसे कि 19,600 के लेवल है तो 19,550 और 19,500, तो 19,500 को आप बाय करिएगा जब भी आप वेंसडे को ट्रेड करेंगे तब। और अगर आपका उतना पैसा नहीं है, अगर आपके पास नहीं हो रहा है तो आप आईटीएम भी कंसिडर कर सकते हैं, उसमें भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वेंसडे को आईटीएम में भी डीके होता है, ये मैं आपको रियल एक्सपीरियंस में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। उसके बाद थर्सडे के दिन नेक्स्ट एक्सपायरी में बाय कर सकते हैं। अगर आपको नेक्स्ट एक्सपायरी पसंद नहीं है, सेम एक्सपायरी में ट्रेड करना चाहते हैं तो थ्री लेवल आईटीएम को आप कंसिडर कर सकते हैं, या फिर जिस तरह से आपका रिस्क रिवॉर्ड है या फिर जिस तरह से स्ट्रैटेजी है, अगर आपको अच्छा खासा आपको ट्रेड दिख रहा है एक्सपायरी के दिन कि अभी जो है मोमेंटम इस तरह से मार्केट में आने वाला है, तो आप इन द मनी भी कंसिडर कर सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर मान लीजिए सपोज that आप पूरा सेफ प्ले करते हैं, आपका इस तरह का सेटअप बना, आप यहाँ पे बाय किया और मार्केट इस तरह से जा रहा है, अब इस तरह से जा रहा है, अगर इस तरह में अगर आप आईटीएम बाय करेंगे या फिर ओटीएम बाय करेंगे तो आपका प्रीमियम बढ़ने वाला नहीं है। इसमें आपको डीप आईटीएम बाय करेंगे तो आपको अच्छा खासा टारगेट मिलेगा। ठीक है, तो मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया कि किस दिन कौन सा Strike Price को चूज़ करना चाहिए। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।